Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम लोग स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जो भी महत्वपूर्ण पत्र पत्रिकाएं लिखे गए थे और किन के द्वारा लिखे गए थे ये इसमें अध्ययन करेंगे। आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ ध्यान से सुनना है। लिस्ट बहुत अच्छे तरीके से बनाई गई है, तो आप इसको वीडियो को एक या दो बार देखते हैं तो डेफिनेटली कंफर्म हो जाएगा, आपको सारी चीज़ें ये रट जाएंगी। ठीक है, क्वेश्चन यहाँ से बनता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, PCS के लिए मैं बोल रही हूँ क्योंकि उसी चीज़ पर फोकस करते हुए मैं अपनी ज़्यादातर वीडियोस लेकर आती हूँ। ठीक है, तो वहाँ एक न एक प्रश्न इससे आता है, तो इसलिए प्लीज़ फोकस करना। और बाकी 2021 uppcs के लिए हमारा कोर्स चल रहा है ज्ञान मुद्रा एकेडमी की साइट पर, जिसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगा। तो अगर आप कोर्स में इंटरेस्टेड हैं, आपको एडमिशन लेना है और आपको कोई जानकारी चाहिए उससे रिलेटेड, वैसे साइट पर जाकर के सारा प्रोसेस बहुत ईजी है, आप लोग आराम से एडमिशन ले सकते हो। लेकिन फिर भी आप लोगों को कोई जानकारी चाहिए तो इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप आप लोग कर सकते हो। ओके, वहाँ पर एक ख़ास बात ये भी है, हम लोगों ने काफ़ी लोगों की डिमांड थी कि सब्जेक्ट वाइज कोर्स लॉन्च किया जाए, तो वो कर दिया गया है। आप लोगों को जिस सब्जेक्ट के नोट्स चाहिए वो आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हो। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ लेखकों के नाम दिए गए हैं, हेडिंग ऊपर डली ही हुई है, ठीक है। और पत्र और जो भी किताबें हैं वॉट एवर जो भी उन्होंने लिखे थे, ठीक है, जो भी उनके द्वारा उनका निर्माण किया गया था, संस्थापक थे, वो सब इस तरीके से आप जान सकते हैं। ओके, पहला है तारकनाथ दास, जिनके द्वारा एक पत्र आया था फ्री हिंदुस्तान। ओके, नेक्स्ट है राजा राममोहन राय, इनके द्वारा जितनी भी पत्र या किताबें थी वो यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं। The precepts of Jesus, Bengal Vyakaran, Miratul Akhbar और संवाद कौमुदी। ओके, नेक्स्ट है देवेंद्र नाथ टैगोर व मनमोहन घोष, इनके द्वारा इंडियन मिरर, इसका प्रकाशन कलकत्ता से होता था। ठीक है, इस चीज़ का याद रखना। कई बार, मतलब कई बार नहीं, बहुत रेयरली ऐसा पूछ लिया जाता है कि इसका प्रकाशन कहाँ से होता था, वरना ये जो क्वेश्चन यहाँ से जो बनता है वो हमेशा सुमेलित करने के लिए ही बनता है। ठीक है, इसलिए याद रखना। नेक्स्ट है शिशिर कुमार घोष, वेरी इंपॉर्टेंट, हमेशा पूछा जाता रहा है ये। अमृत बाजार पत्रिका, इसकी स्थापना कलकत्ता में हुई थी, यह बंगाल भाषा में थी। भाषा भी कई बार पूछ ली जाती है कि किस भाषा में ये पत्रिका जो है जारी की जाती थी, इसलिए उसकी लैंग्वेज को याद रखना। नेक्स्ट है ईश्वरचंद विद्यासागर, सोम प्रकाश, इसमें नील आंदोलन में किसानों के हित का समर्थन किया गया था। बहुविवाह और उसके बाद है बाल्य विवाह, विवाह विवाहेर दोष। ठीक है, बड़ा ही अजीब सा नाम है।
नेक्स्ट है मदन मोहन मालवीय, इसका जो सॉरी इनका जो था उसका नाम है लीडर। इसके माध्यम से उदारवादी अपनी नीतियों का प्रचार करते थे। नेक्स्ट है गांधी जी। गांधी जी के द्वारा जो भी पत्र पत्रिकाएं जारी किए गए थे वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन हमेशा बनता है, तो इसको आप लोग याद रखना। पहला है यंग इंडिया, उसके बाद है हरिजन, यंग इंडिया और एक है न्यू इंडिया। इन दोनों में लोग कंफ्यूज जाते हैं, तो यंग इंडिया जो है वो महात्मा गांधी का है, इस चीज़ को आप याद रखना, ठीक है। नवजीवन, उसके बाद है Hind Swaraj, India opinion, my experiment with truth very important, Gokhale my political guru. Question इस तरीके से बनता है कि गांधी जी के गुरु कौन थे, तो याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है Aurobindo Ghosh, Karmayogi, Yugantar, Vande Mataram and life divine, जिसमें से युगांतर एंड कर्मयोगी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आता है रामकृष्ण पिल्लै, स्वदेश वाहिनी, इनके द्वारा जा, जारी की गई थी। नेक्स्ट है जवाहरलाल नेहरू, इनके द्वारा जो भी पत्र पत्रिकाएं जारी की गई थी उनके नाम हैं glimpses of world history, the National Herald, Qaumi Awaz, discovery of India, okay. Annie Besant के द्वारा जो थी उनके द्वारा कॉमनवेल्थ और न्यू इंडिया दोनों जारी की गई थी, ठीक है। तो याद रहे न्यू इंडिया एनी बेसेंट के द्वारा थी और यंग इंडिया महात्मा गांधी के द्वारा थी, ठीक है। दोनों में कंफ्यूजन नहीं लाना है बिल्कुल भी। बाल गंगाधर तिलक की अगर हम बात करते हैं तो केसरी एंड मराठा और गीता रहस्य, ठीक है। अब एक बात ध्यान रखनी है यहाँ पर, जिसमें हमेशा एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करेगा, तो जो केसरी थी वो मराठी लैंग्वेज में थी और जो मराठा थी वो अंग्रेजी लैंग्वेज में थी। इसका अपोजिट लेकर हमेशा आपको चलना है माइंड में कि अपोजिट ही है आ, ये चीज़, तो इसलिए आपको याद रखना, क्योंकि कंफ्यूज इसलिए लोग सोचते हैं मराठा है तो मराठी लैंग्वेज में होगी, केसरी ऐसे अंग्रेजी में होगी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको नहीं रखनी है। नेक्स्ट है लाला लाजपत राय, जिनकी आ, ये है unhappy India and Vande Mataram and the people, ठीक है। नेक्स्ट है Dada Bhai Naoroji, also important, poverty and un British rule in India, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और Rast Guftar and voice of India, okay, voice of India and this both are important. उसके बाद नेक्स्ट है सुरेंद्रनाथ बनर्जी, बंगाली, एंड सेकेंड है a nation in making, okay. उसके बाद है अबुल कलाम आज़ाद, ये भी एक इम्पोर्टेंट है। India wins freedom, Al Hilal and Gubare Khatir, जिसमें से India wins freedom very important. Next आता है Subhash Chandra Bose, the Indian struggle. Next है रफ़ीक जकारिया, The man who divided India. उसके बाद लास्ट है Valentine Chirol, also very important, ये पूछा गया है एग्जाम में, इंडियन अनरेस्ट। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है Rajendra Prasad, India divided, India divided and the man who divided India, दोनों में डिफरेंस है तो please don't be confused. Okay, ये दोनों में डिफरेंस है। रफ़ीक जकारिया के द्वारा the man who divided India और राजेंद्र प्रसाद के द्वारा India divided. Okay clear. Shachindra Nath Sanyal के द्वारा Bandi Jeevan and the revolutionary. Okay, उसके बाद नेक्स्ट है भगत सिंह। भगत सिंह के द्वारा an introduction to the dream girl, मैं अनीश्वरवादी क्यों हूँ, दो हैं, ठीक है। उसके बाद है ये जो है ना मैं अनीश्वरवादी क्यों हूँ, आई थिंक ये मैं नास्तिक क्यों हूँ, ये इस तरीके से भी पूछी जा सकती है, सो प्लीज़ याद रखना। Ram Mohan Lohia, guilty man of India's partition. Next है the wheel of history. Okay, उसके बाद है सैयद अहमद खान, तहजीब उल अखलाक, Bhagwati Charan Vohra, the philosophy of Bam. Okay, उसके बाद नेक्स्ट है रविंद्रनाथ टैगोर, गोरा एंड गीतांजलि। गीतांजलि सभी को याद होगा और इम्पोर्टेंट भी है। नेक्स्ट आता है दीन बंधु मित्र, नील दर्पण, वेरी इंपॉर्टेंट। दयानंद सरस्वती, सत्यार्थ प्रकाश, ये बहुत इजी सी हैं और कॉमन कई बार पूछी जा चुकी हैं तो आपको याद रहनी चाहिए, ये यहाँ से बहुत पूछी जाती हैं। जयप्रकाश नारायण, संघर्ष की ओर और प्रिजन डायरी। ओके, उसके बाद है Firoz Shah Mehta, Bombay chronicle. Next आता है Bankim Chandra Chatterjee, Anand Math and Durgesh Nandini. Anand Math is most important guys, so please याद रखना। Tarachandra, history of the freedom movement in India. Okay, next है Lala Ramsharan Das, the dream girl, the dream land, sorry मुझे लगता है मैंने ऊपर भी कुछ मिस्टेक की है इसमें, ड्रीम गर्ल बोल दिया कि किसी को मैंने, हाँ मैंने इसको ड्रीम यहाँ पर आई थिंक मैंने गर्ल बोल दिया था क्या, सॉरी ड्रीम लैंड है ये, I am really sorry. Okay, next है Deen Bandhu Mitra, I am so sorry for that, वो ड्रीम लैंड था, मैंने उसे ड्रीम गर्ल पढ़ दिया था। दीन बंधु मित्र, नील दर्पण यहाँ तक हमारा हो गया था। ओके, हम चल रहे थे हम्म Louis Fischer, Louis Fischer the life of Mahatma Gandhi. Next है Frank Robert Morris, Jawaharlal Nehru a biography. And next है सरोजनी नायडू। तीन है the broken wing, the golden threshold and bird of time. Okay, उसके बाद है ह्यूटोए, Springing tiger, Subhash Chandra Bose की जीवनी है ये। ओके, उसके बाद है W H Sleeman, journey through the kingdom of Awadh in year nine eighteen forty nine to fifty. Okay, next है लेडी कैथरीन मेयो, इंपॉर्टेंट है ये भी, मदर इंडिया इनके द्वारा ही रचित है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है V D Savarkar, Indian war of independent 1857, most important. E M Forster के द्वारा a passage to India, Bipin Chandra के द्वारा India's struggle for independence, Indian national movement the long term dynamics. Okay, so next है भारतेंदु हरिश्चंद्र के द्वारा भारत दुर्दशा एंड अंधेर नगरी चौपट राजा, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। डीपी मिश्र के द्वारा लिविंग इन एरा। नेक्स्ट है Michael Madhusudan Dutt, captive lady. Dilip Mukherjee के द्वारा टेररिस्ट। डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर के द्वारा अवर इंडियन मुसलमान। दुर्गादास के द्वारा India from Curzon to Nehru and after, ये इंपॉर्टेंट नाम से ही लग रही है मेरे को, तो प्लीज़ याद रखना इसको। Larry Collins, Dominique Lapierre. Okay, freedom at midnight, Mountbatten and the partition of India. Okay, next है Brahma Bandhav Upadhyay, Sandhya, S A Dange the socialist. कुछ फैक्ट हैं एक दो ध्यान देने लायक, तो उनको आप ध्यान से सुनिए। भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र हिंदू पैट्रियाट था। अंग्रेजी भाषा की बात हो रही है। इसके संपादक हरीशचंद्र मुखर्जी थे। इस समाचार पत्र ने नील आंदोलन का जमकर समर्थन किया था। ओके, नेक्स्ट है द इंडियन ओपिनियन पत्रिका को गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में शुरू किया था। इसके प्रथम संस्थापक मनसुख लाल नज़र थे। यह पत्रिका गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में प्रकाशित होती थी। कई बार कोई पत्रिका का नाम दे देगा और यह पत्रिका किस लैंग्वेज में प्रकाशित होती थी ये पूछ लेगा। कई बार ऐसा भी पूछ सकता है कि ये पत्रिका इनमें से किस लैंग्वेज में नहीं प्रकाशित होती थी, एक लैंग्वेज लिख देगा अलग से और वो आपसे पूछ लेगा। क्योंकि एग्ज़ाम का जो पैटर्न है, लेवल है, हाई हो गया है, इसलिए कुछ भी पूछ सकता है। तो मैं सिर्फ आपको तैयार कर रही हूँ, बता रही हूँ कि हाँ आप यहाँ से तैयार रखिए रहिए एग्ज़ाम के लिए। ओके, कि कहीं से भी आपको घुमाए आप घूमने ना पाएँ। ओके, सो हाँ ये क्लियर हो चुका है। I am sorry for that, मैं फिर से सॉरी बोल रही हूँ क्योंकि वो बहुत अलग ही मैंने पढ़ दिया था, ध्यान मेरा नहीं था इस, उस वर्ड पे, एकदम से मैंने वो पढ़ दिया। So it's okay, thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।